हेलो दोस्तों, Oracle वीडियो सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि Oracle SQL Developer में हम टेबल कैसे क्रिएट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Oracle जो SQL Plus जो उसका कमांड टर्मिनल होता है Oracle का, राइट, वहाँ पर हम टेबल कैसे क्रिएट कर सकते हैं, राइट। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, SQL टाइप करके SQL Plus को ओपन कर लेना होगा, राइट। और जिस स्कीमा में आप टेबल क्रिएट करना चाहते हैं, लेट्स से कि मैं इस स्कीमा में टेबल क्रिएट करना चाहता हूँ, इसका नाम है स्कॉट, राइट। तो इसमें हमें लॉगिन होना होगा पहले, तो मैं देता हूँ user name Scott and of course आपको पासवर्ड भी देने होंगे। और इस तरह से आप लॉगिन हो जाएंगे तो कमांड जो टर्मिनल है इस तरह से आपको दिखेगा, राइट, SQL Plus का। अब यहाँ पे आप DDL script लिख के table, views, store procedures, functions कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम सीखेंगे कि टेबल कैसे क्रिएट करते हैं। सिंपल सा टेबल क्रिएट करते हैं। टेबल क्रिएट करने के लिए Create Table आपको DDL script का यूज करना होगा। Create Table लिखना है और उसका टेबल नेम, let's say कि टेबल नेम मैं पर्सन क्रिएट करना चाहता हूँ, पर्सन टेबल, राइट। उसके बाद पैरेंथेसिस ओपन और पहला जो कॉलम है let's say कि आईडी, राइट, और आईडी कॉलम का नेम हुआ, उसका डेटा टाइप क्या होगा, तो डेटा टाइप मैं दे देता हूँ नंबर। आप नंबर दे सकते हैं, इंट भी दे सकते हैं, राइट। आप चाहे कि नंबर के बाजू में उसका साइज भी दे सकते हैं, लेकिन मैं साइज यहाँ डिफ़ॉल्ट साइज छोड़ देता हूँ। उसके बाद मैं इसे प्राइमरी की दे देता हूँ, प्राइमरी की डिफाइन करता हूँ इस कॉलम को, प्राइमरी की। उसके बाद देना है कॉमा, एंटर प्रेस करना है, नेक्स्ट कॉलम डिफाइन करना है। तो नेक्स्ट कॉलम लेट से कि मेरा एज है, राइट, इसे भी मैं नंबर डेटा टाइप ले लेता हूँ, राइट। और जब कोई भी कॉलम आप डिफाइन करते हो करते हो तो वहाँ पे डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी आप असाइन कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ दूंगा D E F A U L T default, space देके जीरो जीरो, that means एक कॉलम पर यूजर यदि कुछ वैल्यू असाइन नहीं करेगा, राइट, नल वैल्यू भेजेगा यूजर इंसर्ट करने के लिए इस कॉलम के लिए, तो बाय डिफ़ॉल्ट इसमें जीरो इंसर्ट हो जाएगा, राइट। That's how default की सेज। डिफ़ॉल्ट के बाद जो भी वैल्यू आप देंगे वो इंसर्ट हो जाएगा यदि यूजर इस कॉलम का वैल्यू नहीं सेंड करेगा इंसर्ट करने के समय। तो नेक्स्ट नेक्स्ट ले लेते हैं नेम, राइट, नेम इसे ले लेता हूँ data type varchar two and size मैं यहाँ दे देता हूँ सिक्सटी और इस पर मैं कंस्ट्रेंट अप्लाई करता हूँ नॉट नल, मीन्स यूजर जब भी टेबल में डेटा इंसर्ट करेगा तो नेम जो कॉलम है उसका वैल्यू स्पेसिफाई करना मैंडेटरी है, right. That's why not null constraint says, right. उसके बाद हम करते हैं ईमेल, राइट, ईमेल इसका इसका डेटा टाइप लेते हैं varchar टू और इसका साइज हम ले लेते हैं थर्टी, राइट। और ईमेल है उस पर हम यूनिक कंस्ट्रेंट अप्लाई करना चाहते हैं, तो सिंपली आपको लिखना होगा यूनिक, यूनिक कीवर्ड लिख देना होगा, मतलब यूनिक कंस्ट्रेंट इस कॉलम पे अप्लाई हो जाएगा, राइट। उसके बाद एक और कॉलम ले लेते हैं, let's say date of birth D O B, और इसका डेटा टाइप डेट ले लेते हैं, right, and that's it, that's it. और ब्रैकेट पैरेंथेसिस क्लोज करना है, सेमी कॉलन और एंटर प्रेस कर देना है। तो इट सेज टेबल क्रिएटेड। तो टेबल को डिस्क्राइब आप कर सकते हैं यहाँ से, D S C R I C R I B describe keyword लिख के D S C R I B E describe और टेबल नेम। तो टेबल नेम हमने क्रिएट किया है पर्सन, राइट। तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करोगे डिस्क्राइब पर्सन, तो आप देख सकते हो कि कॉलम का नाम क्या है, कौन कौन सा कंस्ट्रेंट अप्लाई है और डेटा टाइप क्या है कॉलम का, वो देख सकते हो। उसके अलावा SQL Developer में आकर ये जो कनेक्शन है, राइट, स्कॉट का कनेक्शन है, स्कॉट स्कीमा का, उसे रिफ्रेश आप करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि पर्सन टेबल क्रिएट हो चुका है with the all the information, right, we supplied from the SQL Plus terminal, right. तो इस तरह से बड़ी आसानी से आप SQL Plus में टेबल क्रिएट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।